स्टूडेंट्स, मैं हूं shyam bhatia और आप सबका स्वागत करता हूं eacademy123 पर। आज हम समझेंगे कि जो JEE Mains के द्वारा पेपर टू जो होता है उसमें जो बी आर्क और B.planning के लिए जो कोर्सेस होते हैं उनकी आज एग्ज़ाम हो चुकी है, अर्थात सितंबर वन हुआ है। और इस सितंबर वन में जो क्वेश्चन पेपर हुआ है उसका लेवल कैसा रहा है ना, उसके अंदर टफ रहा है कि मॉडरेट रहा है या जनवरी सेशन से कैसा रहा है, उसके कंपैरेटिवली ये सारी बात करेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे expected cutoff के बारे में, जैसा कि थंबनेल में देखा है तो पूरी expected cutoff हम category wise इस वीडियो में बात करने वाले हैं पेपर टू की। तो चलिए विदाउट टाइम वेस्टिंग शुरुआत करते हैं। तो यहाँ से अगर मैं आपके सामने बात करता हूँ तो ये सबकी स्ट्रक्चर देख पाते हैं आपकी। मैथमेटिक्स से उस सेक्शन में कितने आने वाले क्वेश्चन थे, मैथमेटिक्स से पच्चीस क्वेश्चन आने वाले थे और हंड्रेड मार्क्स थे, चार मार्क्स का। एप्टीट्यूड से पचास और ये टू हंड्रेड, एप्टीट्यूड दोनों में रहेगा, ठीक है। प्लानिंग बेस्ड क्वेश्चन और जो बी आर्क बेस्ड जो क्वेश्चंस रहते हैं उसमें भी रहेगा, ठीक है। और वो टोटल फोर हंड्रेड मार्क्स रहेंगे। यानी जैसे कि इसका अगर मैं यहाँ पे एक फॉर्मेट में दिखाऊँ आपको तो यह जैसे कि B.planning की अगर अपन बात करें, सिंपल अगर, अगर बात होती है तो ये जो B.planning का फोर हंड्रेड मार्क्स होता है, एप्टीट्यूड के ये आ, आपके पास इतना वाला सेक्शन रहता है। और प्लानिंग बेस्ड क्वेश्चन के लिए आप देख सकते हो इतना वाला सेक्शन और मैथ्स के लिए इत-, इतना वाला सेक्शन। और अगर बी बीटेक के लिए अगर बात की जाती है तो उसके अंदर फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स के बैकग्राउंड्स आते हैं। और साथ ही साथ आर्किटेक्चर से रिलेटेड अगर बात की उसमें भी फोर हंड्रेड मार्क्स ही होते हैं, लेकिन उसके अंदर एक ड्राइंग का पेपर आ जाता है। मैथ्स और एप्टीट्यूड तो सेम ही रहते हैं। तो ये एक आर्किटेक्चर है, लेकिन इनसे कैसा क्वेश्चन रहा था और इसका क्या स्ट्रक्चर रहा था वो आज अपन बात करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि जो मैथमेटिक्स का जो पोर्शन हुआ था आज में, उस वो थोड़ा सा, अ, लगभग सिक्सटी परसेंट फीडबैक कहे जा रहे हैं उसके अंदर कि टफ था, ठीक है। थर्टी परसेंट फीडबैक उनका कहता है कि मॉडरेट रहा था और टेन परसेंट स्टूडेंट कह रहे हैं कि वेरी इजी रहा था, वेरी इजी रहा था। तो ये, आ, ये मैथमेटिक्स के सपोर्ट में बात आ रही है। तो इसका कितना रहेगा और इसमें जो, जो, आ, जो सेक्शंस आए थे जिनके अंदर हाइपरबोला हो गया आपका, मेजरमेंट हो गया, थ्री डी ज्योमेट्री हो गई, और आपके पास इन सेक्शन से ज़्यादा क्वेश्चंस आए थे और इन्हीं क्वेश्चन के जो बैकग्राउंड था, लेवल जो था वो थोड़ा सा ज़्यादा सा टफ था, ठीक है। और अगर सिंपल बात की जाए, अगर आग, आगे चलते हैं और अगर ड्राइंग की बात करते हैं अपन, तो ड्राइंग की अगर बात करेंगे आप तो उस वो जो आ, आ रहा था वो यू मीन्स कह सकते हो कि ज़्यादातर फीडबैक लोगों का ये रहा है कि ज़्यादा ईजी नहीं था, मॉडरेट भी कह सकते हो और मॉडरेट से थोड़ा ईजी, मतलब नॉट ईजी वाला जो सेक्शन रहता था उसके अंदर। और ज़्यादा क्वेश्चंस जो थे वो इमेजिनेशन पर बेस्ड थे। कहाँ पर थे? इमेजिनेशन, काल्पनिक तौर से आपको सोचना है, ठीक है। आपके सामने कोई सिचुएशन दी गई है, बस उस सिचुएशन पर बेस्ड आपको एक क्रिएशन क्रिएट करना, और वो जितना होगा उस पर बेस्ड था। और मैथ सेक्शन की अगर बात की जाए वो तो मैथमेटिक्स और इसमें क्या फ़र्क था, मैथमेटिक्स में सॉल्व होने वाले क्वेश्चंस थे, कैसे थे, सॉल्व हो सकते थे लेकिन लेंथी थे, ठीक है। तो ये ये कुछ लोगों का फीडबैक था जो मैंने आपके साथ शेयर किया, ठीक है। और जो न्यूमेरिकल पोर्शन थे, जो न्यूमेरिकल पोर्शन वाले जो जो मार्क्स थे या जो क्वेश्चन थे वो वेरी इजी थे, मतलब कैलकुलेशन बेस्ड वाले जिनको अपन को बोलते हैं सिंपल, ठीक है। और जीके की अगर बात करें तो जैसे कि नासा का फुल फॉर्म आ गया, ठीक है, आपके पास इसरो का फुल फॉर्म आ गया, ऐसे जो सिंपल साइंटिफिक बैकग्राउंड के जितने भी इंस्टीट्यूशंस थे उनके फुल फॉर्म उन्होंने पूछे थे, ठीक है। तो ये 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 कुछ स्टेटस रहा था क्वेश्चंस का। अब अपन अपन बात करते हैं मेन जिसके लिए अपना पूरा वीडियो आप देख रहे हैं। इसके अंदर अपन बात करने वाले हैं कि अगर जनरल में आप हैं तो कितना मार्क्स होगा, ओबीसी में आप हैं तो कितने मार्क्स होंगे, एससी में होंगे तो कितने होंगे और एसटी में होंगे तो कितने होंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप बात करता हूँ आपके सामने, देखिएगा। तो देखो, सबसे पहले अगर मान लो कि जनरल में आप है स्टूडेंट्स, जनरल में अगर आप हैं और अगर आपको 179 प्लस मार्क्स भी आ रहे हैं ना, तो आपकी कट ऑफ क्लियर है। क्या है? कट ऑफ क्लियर है, ठीक है। अगर आप ओबीसी में हैं यानी अदर बैकवर्ड क्लासेस में हैं तो आपके 164 मार्क्स मान लीजिए 164 मार्क्स अगर प्लस है तो आपका कट ऑफ क्लियर है। ये ये नहीं बोला कॉलेज मिल ही जाएगा, ब्रांच मिल ही जाएगा, कट ऑफ क्लियर है, ठीक है, है ना। और उसके बाद और उसमें तो फिर जितना अच्छा स्कोर रहेगा वो रहेगा। और एससी के लिए अगर स्टूडेंट्स बात की जाए तो 156 प्लस मार्क्स अगर आपके रहें, इससे ज़्यादा ही रहने चाहिए रहे, तो आप इसका कट ऑफ क्वालिफाई कर जाएंगे। और सिमिलरली अगर मैं एसटी की बात करूँ तो एसटी में आपके पास 129 तक का स्कोर है। अगर इससे ज़्यादा भी अगर आपका आता है तब तो सिलेक्शन है सही, बट इससे ये एक बाउंडेड थ्रेशोल्ड कह सकते हैं। ये कोई ऑथेंटिक नहीं है, बट एक ट्विटर का इमेजिनेशन है। प्रीवियस जो कट ऑफ रही है उनको अपन ने देखकर इस बारे में एक प्रेडिक्शन दिया है, आप इसको ऑफिशियल नहीं माने, ठीक है। और साथ ही साथ मैं ये भी कहना चाहूँगा कि इनके इर्द गिर्द ही पिछले साल भी अपन ने कट ऑफ निकाली तो इसके आसपास ही उसका आंकड़ा रहा था, है ना। तो कहने का अर्थ अगर आप लोगों से ये बात शेयर की जाए कि कितना क्या रहेगा, तो सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है, ओके। तो जनरल के लिए 180 मार्क्स या 179 मार्क्स आ रहे हैं तो आप सेफ हैं, 164, 165 आ रहे हैं तब भी आप सेफ है, और 156, 157 तक अगर आपके एससी यानी कैटेगरी में आ रहे तब भी आप सेफ है। साथ ही साथ अगर आप एसटी में है, एसटी में है तो 120 मार्क्स अगर आपके आ रहे हैं तब भी आप इसमें सेफ माने जा सकते हैं। तो ये एक चीज़ है। और अगर इनमें भी अगर जैसे मान लो कि पीएच कैंडिडेट्स की बात की जाए तो उनमें प्लस माइनस फाइव का फ्लक्चुएशन है, प्लस माइनस फाइव का फ्लक्चुएशन आप देख सकते हैं इसमें, ज़्यादा नहीं, ठीक है। तो प्लस माइनस फाइव का फ्लक्चुएशन यानी जो पीएच हर category wise की बात कर रहा हूँ मैं, तो ये एक हो सकता है। बाकी इसके अंदर कुछ और एक्स्ट्रा नहीं है। और उसके बाद जो भी एनटीए या जो भी इसकी कॉन्सर्न जो कमेटी है वो जो तय करेगी वो तो है इसी फाइनली, बट ये अपन ने एक एनालिसिस किया। तो ये वीडियो अगर पसंद आया हो तो क्या करना है, लाइक कीजिएगा, शेयर करना बिल्कुल नहीं। Thank you, bye bye, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए।